Hey everyone, welcome back to seema's magic kitchen. तो आज मैं आपके साथ में ऐसी cake की डिज़ाइन शेयर करूंगी जो आपने कभी देखा नहीं होगा, कभी सुना भी नहीं होगा। बहुत ही यूनिक सा डिज़ाइन है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। पहली बार मैं ऐसी cake की डिज़ाइन आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। इस टाइप के ऑर्डर मुझे कभी आते नहीं हैं और कभी मैंने लिया नहीं है। और ये जो cake का जो ऑर्डर है वो किसी का ऑर्डर का cake नहीं है, ये मेरे बेटे के बर्थडे का cake है। उसने चैलेंज किया था कि मम्मा आप मुझे इस टाइप का cake चाहिए, आप बना पाओगी कि नहीं। तो मैंने बोला कि बेटा मैं ट्राई करूँगी, अगर बन गया तो ज़रूर बना दूँगी। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ 1.5 केजी का chocolate mousse cake बना रहे हैं। हाँ फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ देख सकते हो कि किस स्पॉन्ज को मैंने कट कर लिया है और शुगर वाटर से उसको मैंने सोक कर लिया है। तो सोकिंग के लिए आपको 1/4 कप पानी एंड 1 टेबलस्पून शुगर लेना है, अच्छे से डिज़ोल्व होने तक आपको वेट करना है, उसके बाद ही आप उस शुगर वाटर को यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे ब्राउन कलर की जो आइसिंग है ये मूस आइसिंग है। और इसको बनाना कैसे है, यहाँ पे मैंने चॉकलेट को मेल्ट करके उसके अंदर थोड़ी सी क्रीम डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया और वो फ्रिज में रख दिया था। उसके बाद वो अच्छे से सेट हो जाती है। उसके बाद ठंडा होने के बाद आपको Whipped cream में ऐड कर देना है और अच्छे से उसको मिक्स कर लेना है। उसके बाद ही आपको यूज़ कर लेना है। तो अगर आपको यहाँ पे Whipped cream बनाना नहीं आता है तो इसकी रेसिपी भी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, परफेक्ट Whipped cream आपको कैसे बनानी है। और अगर चैनल पे आपको ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तुरंत ही आपकी जो वीडियो है वो ओपन हो जाएगी, वहाँ पे आपको रेसिपी मिल जाएगी। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो लेयर्स को मैंने रख दिया है और बीच में मैं बचा हुआ जो ट्रफल है, हमारी चॉकलेट जो बची हुई है, उसको मैंने थोड़ा सा 10 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में मैंने मेल्ट कर लिया था। उसके बाद ही मैं उसे यूज़ कर रही हूँ। बीच में अगर आप चॉकलेट पोर करोगे ना तो उससे cake का जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा इनहेंस होगा और टेस्टी भी बनेगा। आप चाहे तो बीच में चॉकलेट चिप्स भी ऐड कर सकते हो, अगर आपके आपका जो कस्टमर है अच्छे पैसे दे रहा है आपको। अगर नहीं दे रहा है तो आपको कस्टमर को बताना है कि अगर हम चॉकलेट चिप्स भी ऐड करेंगे तो cake का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो cake को मैंने क्रम कोट कर दिया है अच्छे से। cake को क्रम कोट करने के बाद इसको मैं फ्रिज में रखूँगी आधे से एक घंटे के लिए। हमारी cake अच्छे से सेट हो जाएगी, उसके बाद ही हम फाइनल आइसिंग करेंगे। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो वाइट कलर की क्रीम के अंदर मैं 4 से 5 ड्रॉप यहाँ पे ब्लैक कलर की डाल दी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मुझे ग्रे कलर बनाना है और उसके लिए यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर की 4 से 5 ड्रॉप मैंने पहले ऐड की, उसके बाद मिक्स किया, उसके बाद फिर से मैंने डाला। आपको एक साथ बहुत सारा कलर ऐड नहीं कर देना है, अगर ज़्यादा कलर ऐड करोगे तो वो एकदम ब्लैक बन जाएगा या फिर वो बिल्कुल पतली क्रीम हो जाएगी। तो आपको थोड़ा-थोड़ा करके कलर को ऐड करना है और अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद आपको ये कलर मिल जाएगा। अगर आप ब्लैक कलर बनाना चाहते हो तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, लेकिन इससे आपका ब्लैक कलर बिल्कुल नहीं बनेगा। उसके लिए आपको ड्राई कलर आता है पाउडर फॉर्म में, उसको यूज़ करोगे तो आपका ब्लैक कलर बन जाएगा। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो चारों तरफ मैंने क्रीम को अच्छे से लगा दिया है पाइपिंग बैग में भरने के बाद। और जहाँ जहाँ पे थोड़ा सा क्रीम कम लगा था, वहाँ पर मैंने पैलेट नाइफ से थोड़ा सा क्रीम फिर से लगा दिया है और टर्न टेबल को रोटेट करते हुए स्क्रैपर से अच्छे से साइड वॉल को स्मूथ कर लिया। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो cake अच्छे से स्मूथ हो गई है, साइड वॉल भी बहुत अच्छे से स्मूथ हो गई है। उसके बाद cake को हमने फ्रिज में रख दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे हम बना लेंगे Deadpool. Deadpool आपको बनाना कैसे है, वीडियो में दिखाए हुए तरीके से ही आपको Deadpool तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर चैलेंज तो मैंने ले लिया, बड़ा डिफ़िकल्ट था बनाना बट अच्छे से बन गया था। फिर बाद में लगा नहीं यार ये तो बहुत ईजी है, बहुत आसानी से ये हमारा बन के रेडी हो गया था। तो अगर आपको भी कभी ऐसा ऑर्डर आता है Deadpool theme cake का तो आप मेरे इस तरीके से आप बना सकते हो। Deadpool बहुत ही आसानी से बन जाएगा। पहले मैंने थोड़ा अलग तरीके से बनाने की कोशिश की थी पर वो प्रॉपर नहीं बना था। इसका फेस मेन तो इसका फेस था बनाना कि आपको किस तरीके से बनाना है। तो आप यहाँ देख सकते हो एक टूल की हेल्प से मैंने Deadpool का फेस बना के रेडी किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो फेस है उसकी जो बॉडी है बहुत अच्छे से बन के रेडी हो गई है। उसके बाद यहाँ पे मेरे पास एक टूल है, ये शार्प टूल है, इसे fondant काटने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है या फिर आप लाइनिंग भी कर सकते हो इसमें। तो यहाँ पे हम इसके एप्स बना देंगे और साइडों में भी थोड़ा सा डिज़ाइन करेंगे और इसके बाद हम ब्लैक कलर का भी यूज़ करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हो फेस पर भी मैंने किस तरीके से इसकी लाइनिंग की है। और ये बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल था बट पहले थोड़ा डिफ़िकल्ट लगा था, उसके बाद बहुत इजी हो गया था बनाना। और आप यहाँ देख सकते हो ब्लैक कलर का fondant मैंने रोल करके कट करके रखा हुआ था साइज़ का और उसके बाद पानी की हेल्प से मैंने स्टिक कर दिया है। उसके बाद नेक पे भी हम इसको एक बेल्ट जैसा पहना देंगे और उसके बाद इसके हेड पे भी थोड़ा सा लाइनिंग करेंगे। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे मैंने हैंड बनाने के लिए थोड़ा सा रेड कलर का fondant ले लेंगे, उसको रोल कर लेंगे हैंड से और बीच में से कट करके जितना बड़ा हाथ आपको रखना है उतना ही आपको कट करके पानी की हेल्प से। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ देख सकते हो एक हैंड मैंने अच्छे से स्टिक कर दिया है पानी की हेल्प से और हैंड से उसको ठीक कर लेंगे, अच्छे से स्टिक कर देंगे उसको। और उसके बाद यहाँ पे हम दूसरा हैंड भी बना के रेडी करेंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ देख सकते हो दूसरा हैंड भी सेम तरीके से मैंने स्टिक कर दिया है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो टॉप पे इसका मास्क बना देंगे। मास्क बहुत सिंपल सा ही है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको काजू की बर्फ़ी का जैसा शेप होता है ना, बस वही शेप आपको बनाना है और आपको इसको स्टिक कर देना है हेड के ऊपर। इसका ये जो मास्क है वो बन के रेडी हो जाएगा। और यहाँ पे एक मैंने टूल लिया है, टूल की हेल्प से मैंने यहाँ पे लाइनिंग कर ली है काजू की बर्फ़ी के साइड में और जैसे एक बॉर्डर होता है ना उस तरीके से। और आप यहाँ देख सकते हो इस तरीके से। और यहाँ पे इसकी आईज़ बना देंगे।
और वाइट कलर की। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ देख सकते हो आइस भी मैंने वाइट कलर के fondant से स्टिक किया है। आप चाहे तो वाइट कलर का जो कलर आता है ना, उससे भी आप बना सकते हो। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो इसका जो फेस का जो मास्क है वो अच्छे से बन के रेडी हो गया है। और बाकी का बचा हुआ डेकोरेशन भी हम इसके ऊपर कर देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर मैं स्टिक बना रही हूँ। और इसके लिए स्टिक बनाने के लिए यहाँ यहाँ पे मैंने ब्लैक कलर का fondant ले लिया है और बीच में मैंने उसमें डाल दी है टूथपिक और अच्छे से इसको रोल कर लिया हैंड से ही। उसके बाद यहाँ पे मैंने इस तरीके से लगा दिया है। तो यहाँ पे इसका जो भी हथियार है आप बोल सकते हो, वहाँ पे वो लगा दिया है मैंने। और इसके बाद दोनों तरफ ऐसे ही किया है मैंने। और साइड में बचे हुआ डिज़ाइन जो भी है ब्लैक कलर के पैचेस में लगा दूंगी। जैसे साइड में हैंड के ऊपर जो डिज़ाइन होता है ना, जैसे स्पाइडरमैन का जैसे कॉस्ट्यूम होता है, वैसे ही Deadpool का जो कॉस्ट्यूम है उसके ऊपर साइड में ब्लैक कलर के जो डिज़ाइन बना हुआ है, बस मैं वही बना रही हूँ। यहाँ पे बैक साइड से आपको दिखाई नहीं दे रहा, लास्ट में आपको पता चल जाएगा क्या मैंने कैसे किया है। और तो आप यहाँ देख सकते हो अभी मैंने जो दिखाया यहाँ पे इस तरीके से आपको बना के रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे हम बना लेंगे उनके हैंड। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं हैंड बनाने के लिए ब्लैक कलर का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि skin कलर के हैंड होते हैं, पर यहाँ पे मैं ग्लव्स बना रही हूँ, डायरेक्ट हैंड नहीं बना रही हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हो कैसे मैंने इसके जो ग्लव्स है वो बनाया। और इन्हीं हैंड से मैं यहाँ पे एक हार्ट का जो शेप दूंगी फिंगर से, जैसे हम एक हार्ट बनाते हैं ना जब हम पिक्चर क्लिक करवाते हैं, इस तरीके से आप यहाँ देख सकते हो। एकदम सिंपल तरीके से आपके यहाँ बता रही हूँ। अच्छे से हमारा जो हैंड ग्लव्स है ना, और उसे एकदम बढ़िया सा हार्ट बना के हम रेडी करेंगे जितना पॉसिबल होगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हो इतना प्यारा लग रहा है ना, जब जब वो फिंगर से जो हार्ट बनाया है ना वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था। और यहाँ पे मैंने कुछ भी नहीं किया, जैसे आपको दिखाया ना हार्ट बनाते हुए, बस वैसे ही मैंने उसके हाथ में स्टिक कर दिया है पानी की हेल्प से, और सीने की तरफ थोड़ा पानी लगाया और स्टिक कर दिया, तो वहाँ पे वो स्टेबल हो जाता है और वो हिलेगा भी नहीं, गिरेगा भी नहीं जब आप पानी लगा देते हो। उसके बाद यहाँ पे मैं एक मोटा सा हार्ट बना लूँगी पीछे बैक साइड में लगाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे ब्राउन कलर की एक पट्टी बनाएंगे और स्ट्रिप कट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्राउन कलर की स्ट्रिप मैंने कट कर ली है और इसको लगाऊंगी मैं cake के मिडल में, जिससे और उसका जो लुक है बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं पर्स बना दूंगी। यहाँ पे मैं ज़्यादा पर्स नहीं, दो ही पर्स बना के रेडी करूँगी। अगर आपका ऑर्डर का cake है तो आप चार पर्स बना के रेडी कर सकते हो। बैक साइड में भी आपको लगाना है, फ्रंट में भी आपको लगाना है। पर यहाँ पे मेरी बेटी के बर्थडे का cake है तो यहाँ पे मैंने सिर्फ दो ही पर्स बना के रेडी किए हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से, जैसे आप यहाँ देख सकते हो। वीडियो में दिखाए हुए तरीके से ही आपको पर्स बना के रेडी कर लेना है। और यहाँ पे मैंने एक ब्लैक कलर का fondant लिया और डॉट बना दिया अच्छे से, और यहाँ पे एक मैंने टूल लिया, टूल की हेल्प से यहाँ पे मैंने छोटे छोटे से डॉट बना दिए हैं, जिससे बहुत अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ देख सकते हो, यहाँ पे हमारे दोनों पर्स इस तरीके से रेडी कर लिए हैं। जो हमने स्ट्रिप बनाई थी उसको cake के बीच में हम लगा देंगे। अगर ऑर्डर का cake आता है तो पूरी स्ट्रिप को चारों तरफ आपको लगा देना है। ये मेरे घर के लिए cake था तो मैंने हाफ फ्रंट पे ही लगाया है, पूरा नहीं लगाया है। और उसके बाद यहाँ पर उसका जो फेस बना के रखा था वो भी हम लगा देंगे और दोनों पर्स हम साइड में पानी की हेल्प से ही स्टिक करेंगे। जैसे आप यहाँ देख सकते हो दोनों तरफ मैंने थोड़ा थोड़ा पानी लगा दिया है। और उसके बाद जो हमने Deadpool बना के रखा था ना, उसको भी हमने मिडल में लगा दिया है टूथपिक की हेल्प से, या फिर आप वुडन स्टिक भी ले सकते हो। तो फ्रेंड्स ये है हमारा एकदम सिंपल तरीके से बनाया हुआ Deadpool theme cake. तो आज की cake का डिज़ाइन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you for watching.